Seth Vidya Mandir English high school CBSE Vasai. मैं सुनील कुमार त्रिपाठी। प्रिय बच्चों, आज हम विषय हिंदी पाठ ग्यारह, जो देखकर भी नहीं देखते, के अंतर्गत भाग एक का अध्ययन और अध्यापन करने चल रहे हैं, जिसमें है लेखिका परिचय। हेलेन केलर का जन्म 27 जून 1880 ईस्वी को संयुक्त राज्य अमेरिका के टस्कम्बिया, अलाबामा में हुआ था। उनके पिता का नाम एडम्स केलर तथा माता का नाम केट एडम्स केलर था। बचपन में ही एक बीमारी ने उनकी दृष्टि तथा श्रवण क्षमता छीन ली। देखने की और सुनने की शक्ति छीन ली, परंतु उन्होंने हिम्मत नहीं हारी तथा पढ़ना जारी रखा। वह एक लेखिका, समाजसेवी तथा सक्रिय राजनीतिज्ञ भी थीं। वह पहली बधिर और दृष्टिहीन महिला थी जिन्होंने कला स्नातक की उपाधि अर्जित की। एक जून उन्नीस सौ अड़सठ को उन्होंने इस संसार को अलविदा कह दिया। हेलेन केलर का संपूर्ण जीवन हिम्मत और हौसले की मिसाल है, जो हमारे लिए एक प्रेरणा स्रोत है। लेखिका के बारे में बच्चों देखते हैं। हेलेन केलर 1880 1968 अमेरिका एक ऐसा नाम है जो घोर अंधकार के बीच भी रोशनी देता रहा। कल्पना करो कि जो न सुन सकता हो, न देख सकता हो, फिर भी वह लिखना, पढ़ना और बोलना सीख ले। भरपूर आशा आकांक्षा के साथ जीवन जीने लगे और उसके योगदान दुनिया के लिए यादगार बन जाएं। ऐसी थी हेलन केलर। हेलेन केलर जब वह डेढ़ वर्ष की थी, बचपन की एक गंभीर बीमारी की वजह से उनकी देखने और सुनने की शक्ति जाती रही, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। कॉलेज के दिनों में ही प्रकाशित अपनी आत्मकथा स्टोरी ऑफ लाइफ में वह लिखती हैं, मुझे ये तो शायद नहीं कि ऐसा कैसे हुआ, लेकिन ऐसा लगता था कि रात कभी ख़त्म क्यों नहीं होती और सुबह क्यों नहीं आती।
दुनिया की सभी भाषाओं में इस किताब के अनुवाद हुए हैं। इसके अलावा भी उनकी दस पुस्तकें और सैकड़ों लेख प्रकाशित हुए हैं। उन्होंने दुनिया भर में घूम घूम कर अपने जैसे लोगों के अधिकारों और विश्व शांति के लिए काम किया। हेलेन केलर भारत भी आई थीं। पाठ परिचय, अर्थात पाठ में क्या बताया गया है उसके बारे में हम देखते हैं। मात्र डेढ़ वर्ष की आयु में अपनी दृष्टि तथा अपनी देखने की शक्ति तथा श्रवण क्षमता अर्थात सुनने की क्षमता खो देने वाली लेखिका ने इस निबंध में यह स्पष्ट करने का प्रयास किया है कि प्रकृति प्रदत्त अर्थात प्रकृति के द्वारा दी गई दृष्टि के आशीर्वाद के महत्व को मनुष्य नहीं समझता। वह अपनी क्षमताओं की कद्र नहीं करता। वह उन्हीं चीज़ों की आशा करता है जो उनके पास नहीं है। लेखिका कहती है कि आँखों वाले लोग अक्सर कुछ नहीं देखते अथवा बहुत कम देखते हैं। तो बच्चों, इस तरह से आज हमारा यह भाग यहीं पर संपूर्ण हुआ। धन्यवाद।